एनडीए की जीत के बाद गदगद रवि किशन, जिन्हें आप सुन रहे थे, और यकीनन bjp ने एक बड़ी जीत हासिल की है। पहली बार इतिहास में ऐसा हुआ है इन पंद्रह सालों में जब bjp बड़े भाई की भूमिका में सीटों पर दिखाई दे रही है। nitish kumar मुख्यमंत्री बनेंगे, बार बार bjp के नेता ये बात कह रहे हैं, लेकिन यकीनन विधानसभा के भीतर भारतीय जनता पार्टी का दबदबा अब कहीं ज्यादा रहने वाला है और इसी वजह से उत्साहित ये तमाम नेता सीधे पहुंचने जा रहे हैं दिल्ली के bjp दफ्तर, जहां पर जश्न की शानदार तैयारी की गई है। पांच बजे वहां पर bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा पहुंचेंगे और छह बजे पहुंचेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। बिहार चुनाव में bjp की बहार है। bjp के शानदार प्रदर्शन पर बिहार चुनाव प्रभारी devendra fadnavis से खास बातचीत की है हमारे संवाददाता साहिल जोशी ने। सुनिए।
देवेंद्र जी, बात साफ नजर आ रही है यहाँ पर कि भारतीय जनता पार्टी ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है पिछले चुनाव के मुकाबले, लेकिन आपकी जो सहयोगी पार्टी है जनता दल यूनाइटेड, उनका परफॉर्मेंस ठीक नहीं रहा। क्या आपको लगता है कि अगर जनता दल यूनाइटेड का परफॉर्मेंस ठीक होता तो आज एनडीए की सरकार और मजबूती से वहां पर आती? कहीं ना कहीं वहां पर चूक हो गई।
नहीं, देखिए, <clears throat> राजनीति में और चुनाव में ऐसा होता तो क्या होता और वैसा होता तो क्या होता, इसके ऊपर बहुत सारी चर्चा नहीं करनी चाहिए। अभी तो हम लोग इसलिए खुश हैं कि हमारा परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। और मैं तो ये कहता हूँ कि जिस प्रकार से जनता दल यूनाइटेड को अलग-अलग जो सर्वेज आए थे उन्होंने राइट ऑफ कर दिया था, वो परिस्थिति नहीं रही। उन्होंने भी जो कोई थोड़ी इनकम्बेंसी थी उसको पाट कर उन्होंने भी अच्छी सीटें ली। हाँ, और 10-12 सीटें उनको ज़्यादा मिलती तो और अच्छा होता। कुछ
बीस एक सीटों का नुकसान है।
हाँ है, बिल्कुल है, पर मुझे ऐसा लगता है फिर भी उन्होंने भी परफॉर्मेंस उनका अच्छा रहा है। भारतीय जनता पार्टी का परफॉर्मेंस अच्छा रहा ये तो सभी लोग जानते थे, क्योंकि पूरे बिहार में एक मोदी जी के प्रति प्रो इनकम्बेंसी थी। देखिए, इस कोरोना के काल में जिस प्रकार से मोदी जी ने गरीबों की चिंता की, चाहे वो गरीब हो, चाहे माइग्रेटरी लेबर हो, चाहे उस समय आए हुए बाढ़ के लोग हो, बाढ़ बाढ़ पीड़ित लोग हो, उनके घर अनाज पहुंचे, राशन पहुंचे, उनको गैस सिलेंडर मिले, उनको पैसा मिले, उनके खातों में पैसा जाए, उनको दवाई मिले, ये सारी चीज़ें जिस प्रकार से मोदी जी ने उसकी चिंता की, प्रदेश सरकार ने भी की, उसके कारण एक प्रो इनकम्बेंसी मोदी जी के लिए वहां पर दिखाई पड़ती थी।
क्या कारण आपको लगता है कि एंटी इनकम्बेंसी का झटका जो है सिर्फ jdu को मिलता है और भाजपा को नहीं मिलता है? हालांकि पिछले पंद्रह साल में देखें तो दो साल बीच के छोड़ दें हम तो bjp और jdu की सरकार साथ में रही थी, फिर भी एंटी इनकम्बेंसी का झटका सिर्फ jdu को मिलता है, bjp को नहीं मिलता। क्या कारण लगता
इसके दो कारण हैं। पहला कारण तो यह है कि इस सरकार के फेस नीतीश जी रहे और सुशासन बाबू के रूप में उन्होंने अच्छा काम भी किया है और कुल मिलाकर उस सरकार को नीतीश जी की सरकार के नाम से जाना गया, ये एक उसका कारण है। और दूसरा कारण जो हम इनकम्बेंसी हमको नहीं लगी और हम उसको रोक पाए और हम थोड़ा आगे बढ़े, इसका कारण pro incumbency of prime minister, मतलब प्रधानमंत्री जी की जो प्रो इनकम्बेंसी नहीं बिल्कुल मिला है।
है? उसका फायदा jdu को नहीं मिल पाया।
अगर नहीं मिलता तो शायद और उसके ऊपर बहुत अपने को परिवर्तन दिखता, तो jdu को भी उसका फायदा हुआ है।
jdu को भी फायदा हुआ है, bjp का तो फायदा जबरदस्त है।